नमस्कार दोस्तों, Target High सभी के एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों एक बार फिर से सेंट्रल गवर्नमेंट से भर्ती विज्ञापन आ चुका है। भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट दोस्तों इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसमें पोस्ट की बात करें तो टीचर के लिए पोस्ट शामिल है, साथ में पैरामेडिकल स्टाफ एवं अदर कई डिपार्टमेंट के लिए दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन रहने वाला है। अलग-अलग पोस्ट अलग-अलग डिपार्टमेंट के लिए भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें दोस्तों। साथ में आप हमारे टेलीग्राम चैनल भी में जुड़ सकते हैं, वहां से आपको ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ मिल जाएगा। हमारे द्वारा दोस्तों जितने भी भर्ती विज्ञापन की जानकारी दी जाती है उनके सारे नोटिफिकेशन के पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल में जुड़ने के लिए दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो पाएंगे। और इसी तरीके से दोस्तों नोटिफिकेशन के पीडीएफ साथ में जो भर्ती विज्ञापन के ऑफलाइन आवेदन होते हैं उनके एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की और सबसे पहले दोस्तों ये जान लेते हैं भर्ती विज्ञापन कहाँ से जारी हुआ है। तो देख सकते हैं आप government of NCT of Delhi, Delhi से दोस्तों भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है और ऑनलाइन एग्जाम के माध्यम से आपका इसमें सिलेक्शन होगा। आपको इसमें बताया जा रहा है Delhi subordinate service selection board DSSB के द्वारा दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन सॉरी आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। और देख सकते हैं इकतीस सात दो हज़ार तेईस को भर्ती विज्ञापन जारी हुआ है और इसमें आपको बताया जा रहा है आपको कैसे अप्लाई करना है। तो ऑनलाइन के माध्यम से आप आवेदन कर पाएंगे। सबमिशन आप ऑनलाइन एप्लीकेशन ओपनिंग डेट तो सत्रह आठ दो हज़ार तेईस से दोस्तों आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और लास्ट डेट जो रहेगा इसका पंद्रह सितंबर रहने वाला, पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेईस तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों इसमें हम देख लेते हैं कौन-कौन से पोस्ट हैं। तो हम पैरामेडिकल स्टाफ की बात करेंगे और इसमें आप देख सकते हैं टीचर के लिए जो पोस्ट है वो म्यूजिक टीचर के लिए है, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर वालों के लिए रहने वाला है, असिस्टेंट के लिए है, फोटोग्राफर जो सेम फील्ड में डिग्री किए होंगे फोटोग्राफी में उनके लिए रहने वाला है। और इसमें बात करें पैरामेडिकल में तो दोस्तों पंद्रह नंबर पे आप देख सकते हैं लैब असिस्टेंट के लिए पोस्ट रहने वाला है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो वन थर्टी एट टोटल पोस्ट है लैब असिस्टेंट के लिए। और असिस्टेंट में दोस्तों और भी अलग-अलग डिपार्टमेंट में है, जैसे ओटी वाले और सीएसएसडी वाले कैंडिडेट के लिए इसमें रहने वाला है। और ओटी टेक्नीशियन के लिए भी दोस्तों इसमें पोस्ट है, ओटी और सीएसएसडी टेक्नीशियन के लिए। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो ओटी टेक्नीशियन के लिए सेवेंटी टू पोस्ट है और जो असिस्टेंट है ओटी असिस्टेंट के लिए एक सौ अठारह पोस्ट है। बहुत अच्छी पोस्ट रहने वाली दोस्तों, परमानेंट आपको इसमें पोस्टिंग दी जाएगी, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब रहेगी। ऑप्टोमेट्रिक असिस्टेंट के लिए भी पोस्ट शामिल कर लिया गया है, तेरह पोस्ट है। टेक्नीशियन के लिए आठ पोस्ट है, इसमें ओटी वाले कैंडिडेट के लिए रहने वाला है। और दोस्तों और भी बहुत सारे पोस्ट हैं, जैसे आप देख सकते हैं इसमें रेडियोग्राफर के लिए रहने वाला है और एक्यूपेशनल थेरेपिस्ट के लिए। रेडियोग्राफर के लिए टोटल पोस्ट की बात करें तो इसमें बत्तीस टोटल पोस्ट हैं और फिजियोथेरेपिस्ट में टोटल इक्कीस पोस्ट है। दोस्तों इसमें हम देख लेते हैं आपसे क्वालिफिकेशन क्या मांगा जा रहा है, तो केवल हम पैरामेडिकल स्टाफ का ही देखेंगे इसमें, क्योंकि जितने भी इसमें पोस्ट हैं ऐसे में बहुत बड़ा ये वीडियो हो जाएगा, ज़्यादा समय लगने वाला है। क्वालिफिकेशन में दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए, तो इसमें टोटल पोस्ट जो है एक सौ अड़तीस टोटल पोस्ट शामिल है। बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन में, तो आपके पास दोस्तों ट्वेल्थ पास होना चाहिए साइंस सब्जेक्ट साथ, साथ में दोस्तों आपके पास diploma in medical laboratory technician में होना चाहिए, आपके पास डीएमएलटी कंप्लीट होना चाहिए, या फिर दोस्तों अगर आपके पास C M L T B M L T complete है तब भी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और आपको इसमें सैलरी पच्चीस हज़ार से इक्यासी हज़ार रुपये पर मंथ दी जाएगी। चौबीस सौ ग्रेड पे के अनुसार आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है। और एज लिमिट में देख सकते हैं अठारह से सत्ताईस वर्ष तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर पाएंगे। साथ में दोस्तों आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा और ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग जो एज रिलैक्सेशन रहता है वही आपको मिलने वाला है इसमें। नेक्स्ट पोस्ट की बात करेंगे असिस्टेंट में ओटी और C S S D assistant के लिए, तो टोटल एक सौ अठारह पोस्ट हैं और आपसे इसमें क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ पास होना चाहिए दोस्तों साइंस सब्जेक्ट के साथ। साथ में आपके पास ऑपरेशन रूम असिस्टेंट का कोर्स कंप्लीट होना ज़रूरी है, तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। उन्नीस सौ ग्रेड पे के अनुसार आपको सैलरी दी जाएगी। उन्नीस हज़ार से तिरसठ हज़ार रुपये आपकी सैलरी रहने वाली है ओटी असिस्टेंट और C S S D assistant के लिए। और टेक्नीशियन में दोस्तों ओटी असिस्टेंट के लिए बहत्तर टोटल पोस्ट शामिल है। और क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो आपके पास ऑपरेशन रूम असिस्टेंट का कोर्स कंप्लीट होना चाहिए दोस्तों आपके पास, साथ में फाइव ईयर का एक्सपीरियंस भी आपसे मांगा जा रहा है। ओटी असिस्टेंट में आपके पास ये एक्सपीरियंस है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे, या फिर न्यूरो सर्जरी में आपके पास फाइव ईयर का एक्सपीरियंस है तब भी दोस्तों आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसमें सैलरी दोस्तों आपको चौबीस सौ ग्रेड पे के अनुसार दिया जाएगा। और आइडियोमेट्री असिस्टेंट के लिए इसमें टोटल तेरह पोस्ट हैं और क्वालिफिकेशन सेम फील्ड में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, डिप्लोमा इन आइडियोलॉजी में, और वन ईयर का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है। ये ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, विदाउट एक्सपीरियंस वाले कैंडिडेट भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। हम बात कर लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट पोस्ट की, तो टेक्निकल असिस्टेंट में ओटी और C S S D assistant के लिए रहने वाला है। सेम आपसे क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, OT room operation room assistant का आपके पास ये क्वालिफिकेशन होना चाहिए। हम नेक्स्ट पोस्ट देख लेते हैं दोस्तों, तो एक्यूपेशनल थेरेपिस्ट के लिए रहेगा और टोटल बारह पोस्ट हैं। और इसमें क्वालिफिकेशन में आपसे एक्यूपेशनल थेरेपी में डिग्री या डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए।
सैलरी दोस्तों आपको इसमें बयालीस सौ ग्रेड पे के अनुसार दिया जाएगा। पैंतीस हज़ार से एक लाख बारह हज़ार रुपये आपकी इसमें सैलरी रहेगी और अठारह से बत्तीस वर्ष इसमें एज लिमिट दिया जा रहा है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात कर लेते हैं रेडियोग्राफर के लिए। तो इसमें टोटल बत्तीस पोस्ट शामिल हैं और क्वालिफिकेशन में आपके पास ट्वेल्थ पास होना चाहिए, साइंस सब्जेक्ट साथ साथ में आपके पास सर्टिफिकेट कोर्स है रेडियोग्राफी में या फिर डिप्लोमा कोर्स है या दोस्तों आपके पास डिग्री है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। आपके पास दोस्तों सेम फील्ड में ये कोई सा भी डिग्री या सर्टिफिकेट या डिप्लोमा होना चाहिए रेडियोग्राफी में। और इसमें आपको अठारह से सत्ताईस वर्ष समय दिया जा रहा, पच्चीस हज़ार से इक्यासी हज़ार रुपये आपकी इसमें सैलरी रहने वाली है। स्पीच थेरेपिस्ट के लिए भी पोस्ट है, तीन पोस्ट है। आपके पास पैथोलॉजी फ्रॉम आपके पास दोस्तों इसमें ग्रेजुएट इन स्पीच थेरेपी में होना चाहिए और टू इयर्स का एक्सपीरियंस स्पीच थेरेपिस्ट में है, तभी आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो असिस्टेंट डाइटिशियन के लिए रहने वाला है, टोटल पच्चीस पोस्ट है और क्वालिफिकेशन में आपके पास होम साइंस या होम इकोनॉमिक्स में दोस्तों आपके पास ये डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए। पीजी का डिप्लोमा है सेम फील्ड में तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। एक लाख बारह हज़ार तक आपको दोस्तों इसमें सैलरी मिलने वाली है बयालीस सौ ग्रेड पे के अनुसार। और फिजियोथेरेपिस्ट के लिए भी पोस्ट है, इसमें फिजियोथेरेपिस्ट वाले कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे जिनके पास ये बैचलर डिग्री या डिप्लोमा है इसी फील्ड में फिजियोथेरेपी में। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसमें आपको अप्लाई कैसे करना है। ये पैरामेडिकल के जितने भी पोस्ट थे उनको हमने कवर कर लिए हैं। अब अप्लाई करने के लिए बात कर लेते हैं कैसे आप अप्लाई करेंगे और आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला। तो अप्लाई के लिए दोस्तों मैं तो आपको बता चुका हूँ, आपको ऑनलाइन करना होगा इसके ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। बात करें आपका इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, तो सिलेक्शन प्रोसेस दोस्तों आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा और अप्लाई करने के लिए आपको वेबसाइट बताया जा रहा है W W D S S B online dot N I C dot in के माध्यम से आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। पंद्रह सितंबर तक आपको इसमें समय दिया जा रहा आवेदन करने के लिए। और दोस्तों आवेदन करने के लिए आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करना होगा, ये आपको बताया जा रहा है। हंड्रेड रुपये आपका इसमें फ़ीस लगने वाला है। और मैं आपको दोस्तों एज लिमिट भी, एज रिलैक्सेशन बता देता हूँ कितना कितना आपको इसमें एज रिलैक्सेशन दिया जा रहा है। तो देख सकते हैं एस सी एस टी वाले कैंडिडेट के लिए फाइव ईयर है और ओ बी सी वाले कैंडिडेट के लिए थ्री इयर्स और पी डब्ल्यू डी वाले कैंडिडेट के लिए टेन ईयर्स है। ऐसे करके दोस्तों कैटेगरी वाइज ये बताया जा रहा, आप ये पीडीएफ डाउनलोड करके अच्छे से देख लीजिएगा। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम चैनल में जुड़ने के लिए दोस्तों आपको इसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन हो पाएंगे। Thank you.